Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, मैं buddhasen सिंह स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel study with buddhasen पर। आपके लिए एक नई अपडेट के साथ मैं फिर से हाजिर हुआ हूं। आज की नई अपडेट क्या है तो चलिए हम विस्तार से इस पर बात करते हैं, क्योंकि जो भी छात्र छात्राएँ हैं वो अप्रेंटिस करना चाहते हैं, उन्होंने अब आईटीआई कर रखा है, तो उनके लिए यह जो खबर है बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आपके अप्रेंटिस के लिए एक हज़ार छः सौ चौंसठ पदों के लिए आवेदन मांगा जा रहा है। rrc ग्रुप डी भर्ती में भी इसका जो है, अगर आपने आईटीआई कर रखा है और अप्रेंटिस कर लिया है तो ग्रुप डी में भी इसका आरक्षण आपको मिलने वाला है। देख लेते हैं और क्या है खबर में। देखिए, आप अगर आप भी अभी तक अप्रेंटिस का फॉर्म नहीं डाला है तो आप डाल सकते हैं। rrc ईआर से भी आपका ईस्टर्न railway रीजन से भी निकला हुआ है तीन हज़ार तीन सौ चौंसठ पद, तो अगर आपने नहीं डाला है तो दो तीन जगह से आपको मिल जाएगी। अप्रेंटिस करने का मौका मिला है तो आप उसे मत छोड़िए। देखिए, रोजगार की तलाश कर रहे युवाओं के लिए अच्छी खबर है जो मैंने आपको यहाँ दिखा रहे हैं। प्रधानमंत्री की महत्वाकांक्षी योजना स्किल इंडिया डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत उत्तर प्रदेश मध्य railway की ओर से प्रयागराज, झांसी, आगरा मंडल में अप्रेंटिस के लिए करीब एक हज़ार छः सौ चौंसठ स्लॉट के लिए आवेदन मांगे गए हैं। Railway recruitment सेल rrc ने दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए अगले चक्र के लिए अधिसूचना जो है जारी की है। इन अप्रेंटिस पदों के लिए परीक्षा नहीं देनी होगी, तो आपको इस संशय में नहीं रहना है क्योंकि इसमें कोई भी एग्जाम नहीं है। मेरिट के आधार पर आपका चयन होगा और दसवीं कक्षा पास और आईटीआई ये दोनों के आधार पर आपको सिलेक्शन दिया जाएगा। जो भी छात्र छात्राएं दसवीं कक्षा पास हैं और आईटीआई के कोर्स उन्होंने कर रखा है, उन युवाओं के लिए यह सुनहरा मौका है। ज़रूरतमंद rrc की वेबसाइट पर एक नवंबर से आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल और ज़रूरी जानकारी है जो इस चैनल के माध्यम से आपको मिल रही है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को अवश्य प्रेस कर दें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से हर एक नई अपडेट सबसे पहले आपको मिल जाएगी। तो आपको भी अपडेट रहना है हमारे साथ। इसके आवेदन के लिए आपकी जो वेबसाइट है वो एक नवंबर से खुल जाएगी, तो आप एक नवंबर से आवेदन कर सकते हैं। railway इंटर्नशिप के जरिए युवाओं को रोजगार का मौका हर साल देता है। स्किल इंडिया मिशन के तहत एक साल के करीब अप्रेंटिस कराना है। तकनीकी सिखाने के साथ आईटीआई करने वाले युवाओं को दक्ष बनाना है। इसके लिए railway recruitment सेल की ओर से अप्रेंटिस कराने की तैयारी की गई है। साल भर प्रशिक्षण के दौरान प्रतिमाह आपको स्टाइपेंड भी मिलेगा, जो कैटेगराइज किया गया है वो आपको मिलेगा। उत्तर मध्य railway की सीपी सेल की ओर से अप्रेंटिस कराने की तैयारी की गई है। साल भर प्रशिक्षण के दौरान आपको स्टाइपेंड तो मिलेगा ही, साथ में जो भी आरक्षण है वो भी आपको दिया जाएगा। railway भर्ती में जो है प्रशिक्षित अभ्यर्थियों को बीस फीसदी आरक्षण है, ध्यान रखिएगा। तो आप सभी इस मौके को मत जाने दीजिए हाथ से। अगर आपने अभी तक आवेदन नहीं किया है तो आप आवेदन कर दें। अगर आपने दसवीं पास किया है और साथ में आईटीआई कर रखा है तो आप इस मौके को हाथ से मत गवाइए। और साथ में अगर आप किसी भी कैटेगरी से आते हैं ओबीसी, एससी, एसटी, तो आप अपना कैटेगरी लगा करके उसमें आप कास्ट सर्टिफिकेट देकर जो भी छूट है वो आप प्राप्त कर सकते हैं। देखिए पद की अगर बात करें तो वाट अगर आप ITI welder fitter, ITI media management, plumber, welder, carpenter, painter, armature winder, crane machinist, electrician, multimedia एवं वेब डिजाइनर, इन समस्त पदों से आपको आवेदन करना है। जो भी आपका ट्रेड हो इस ट्रेड से आप आवेदन अपना कर सकते हैं। प्रयागराज, आगरा, झांसी मंडल ये जो एक नवंबर से आपका आवेदन होगा तो आप एक नवंबर से आवेदन कर सकते हैं किसी भी में। ये जो प्रोग्राम है आपका पीएम स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत इसमें आपको इंटर्नशिप करना है। railway में ग्रुप डी भर्ती में बीस प्रतिशत सीटें आपको आरक्षित हैं। दसवीं पास और आईटीआई इसी के आधार पर आपका जो मेरिट है बनेगा। तो टेन प्लस टू प्लस आपकी आईटीआई, इन दोनों का मेरिट बनाया जाएगा। rrc की वेबसाइट पर ऑनलाइन आपको आवेदन करना है। आशा करता हूं कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी और आप अपना आवेदन अगर आप अन्य आईटीआई कर रखा है तो ज़रूर अप्लाई करेंगे, क्योंकि आपके आने वाली जो वैकेंसी है उसमें भी आपको आरक्षण इसी के आधार पर दिया जाएगा कि अगर आपने railway से अप्रेंटिस कर रखी है तो उसका आपको लाभ मिलने वाला है। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर।